नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Aajkal और Khabar Aajkal के माध्यम से हम आप सभी को जानकारी देना चाहेंगे कि एक बड़ी ही बड़ी दुखद खबर है हम सभी के लिए। ऐसे तो पूरे देश और दुनिया के लिए बड़ी खबर थी और बड़ा रिस्क में हम जी रहे थे, लेकिन कुछ लापरवाही और कुछ गैर जिम्मेदाराना तरीके से जो काम हुई है, इससे हम सभी आज North Bengal में भी इसका सामना करने के लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। क्योंकि अभी अभी जानकारी हम सभी को मिली है कि North Bengal में भी covid19 की पॉजिटिव जो है वो पाई गई है और लोग इस खबर के बाद से ही चिंतित हैं। सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि कालिम्पोंग की निवासी सुनीता देवी सिंह नामक महिला इससे ग्रसित हैं, संक्रमण पाया गया है और उसके बाद से ही उनका जो इलाज चल रहा था, जिसके बाद टेस्ट की गई और उसे पॉजिटिव पाया गया, ऐसा सूत्रों से हमें जानकारी मिली है। फिलहाल एक्चुअल में क्या रिपोर्ट है इसकी जानकारी अभी तक किसी के पास नहीं है, हम उसे कलेक्ट कर रहे हैं, आप तक पूरी कोशिश करेंगे पहुंचाने की। लेकिन यही कहना चाहेंगे कि दोस्तों, जिस तरह से लोग नज़रअंदाज कर रहे थे कोरोना वायरस को, covid19 को जिस तरह से हल्के में ले रहे थे, अब ये वक्त हल्के में लेने का नहीं है। जब ये विश्व में फैल रहा था तब भी हमें सचेत होने की ज़रूरत थी, तब भी हमें सावधान रहने की ज़रूरत थी। जब वो भारत में फैलने लगा तब भी सचेत और सावधान रहने की ज़रूरत थी। और अब देखते ही देखते ही ये अब बंगाल में भी है और North Bengal में भी अब ये आ चुका है। इसने जो dastak दी है, बहुत हल्के से इनका dastak होता है, लेकिन जो आतंक है वो काफ़ी ज़्यादा मचा कर जाते हैं। हम सभी से अनुरोध करते हैं, अब भी वक्त है, संभल जाइए। आपके आस पड़ोस में किसी भी तरह का कोई भी सिम्टम्स नज़र आता है, स्थानीय लोगों को जानकारी दीजिए, प्रशासन को जानकारी दीजिए, उन्हें टेस्ट कराइए। क्योंकि सिर्फ आप अपने आप का नहीं बिगाड़ रहे हैं, आप बिगाड़ रहे हैं पूरे समाज का, अपने खुद के परिवार का। क्योंकि एक ऐसी बीमारी आप सभी को जानकारी, आप सभी जानते हैं कि कितना खतरनाक बीमारी है ये और इससे बचना कितना मुश्किल है, फिर भी लोग इसे हल्के में ले रहे हैं। बस हम यही चाहते हैं आप सभी से, कृपया आप सभी अपने अपने घरों में रह के जो लॉकडाउन की जो स्थिति है उसे बताइए। सुशील प्रधान जी कहते हैं माल बाजार का है, थोड़ा कंफर्म करना भाई। जी देखिए, अभी तक इसकी पुष्टि हमारे पास नहीं आई है, इसलिए हम आपको नहीं बता सकते। कोई कह रहा मालदा से है, कोई कह रहा है कालिम्पोंग से है, कोई कह रहा है कि वो सिलीगुड़ी के आसपास से है, लेकिन हम इस बात की पुष्टि जब तक हमारे पास ठोस नहीं आता तब तक हम इस पर कोई जवाब नहीं देना चाहेंगे। हम फिलहाल आप सभी के साथ जुड़े हैं इस चर्चा को लेकर। अगर हमारे North Bengal में इस तरह का केस अगर सामने आया है तो क्या कुछ हम सभी को तैयारी कर लेनी चाहिए और क्या कुछ हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है। राजीव कुमार, राहुल कुमार झा कहते हैं तो अब क्या करेगी सिलीगुड़ी की पब्लिक, अब घूमना घूमो रास्ते में। देखिए, जो ज़रूरत के लोग थे वो तो घूम रहे थे, कुछ बहाना बनाकर घूम रहे थे। आज भी कल भी लोग अभी भी इस चीज़ को मानने और समझने को तैयार नहीं है। लोग किस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं यह हमें समझ नहीं आ रहा है, लेकिन हम सिर्फ यही बताना चाहेंगे आप सभी को कि एक चिंता का विषय है, अब भी सतर्क रहने की ज़रूरत है। अनुषा सी कहती हैं what about her family and other with whom she was staying और has got in touch with. देखिए अनुषा जी, हम यही बताना चाह रहे हैं कि जो बातें अभी तक रिपोर्ट में आ रही है या जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से पूरी जो विस्तृत जानकारी जो है वो आपके सामने हम पूरी पुष्टि के साथ ही रखेंगे। फ़िलहाल जो जानकारी मिली है मैक्सिमम जगह पे जो बताया जा रहा है कि कालिम्पोंग की निवासी हैं, महिला हैं, चालीस वर्षीय महिला हैं और उन्हें उन पे पाया गया है। फ़िलहाल पूरी पुष्टि अगर होती है उसके बाद हम आपको श्योर कह पाएंगे, लेकिन हम पूरी हमारी जो टीम है लगी है अभी इस जानकारी को इकट्ठा करने में, हमारी नज़र है और भी जगह जहाँ से भी हम ये विस्तृत जानकारी हमारे पास आएगी और जैसे आएगी हम उसे भी पूरे पुष्टि के साथ आप सभी तक आएंगे। हम बेवजह की जो कमिटमेंट है या बेवजह का जो जानकारी हम आपको नहीं दे सकते, क्योंकि हमारे पास जानकारी आने के बाद ही हम आपसे शेयर करेंगे। फ़िलहाल हम डिस्कशन है कि अभी के जो मौजूदा हालात जो आपने सुना कि North Bengal में पाया गया है, फ़िलहाल इस पर किस तरह से कंट्रोल किया जाए और हम लोग किस तरह से इस पर कुछ लगाम लगाने में हम सब मिलकर सामने आ पाएँ। विजय मार्शल मुंडू कहते हैं keep us keep us updating brother. जी पक्का, हमारे पास जानकारी है, हम आपके लिए हैं, हम आपकी सुविधा के लिए हैं, आपकी जानकारी के लिए हैं और जैसे हमारे पास आएगी हम पक्का आपके साथ जुड़ेंगे और आप सभी को हमारी Khabar Aajkal के माध्यम से हमें जो भी जानकारी मिलेगी हम आप सभी को देंगे। सुभाष प्रसाद जी कहते हैं वो लेडी अभी कहाँ पर है? जी अभी वो इलाज में है, उन्हें आइसोलेशन किया गया है और अभी उन्हें रखा गया है मेडिकल ट्रीटमेंट के अंडर में। पूरी प्रोसेस के बाद हम आपको बताएंगे। कुछ चीज़ें फ़िलहाल हमें उजागर करने से बोला गया है कि थोड़ा वेट करें, पूरी जानकारी देंगे। हम अभी जुड़ेंगे, हमारी टीम जल्दी पूरी जानकारी जो है जुटाएगी और आप सभी के सामने हम रखेंगे। फिलहाल हम आप सभी से सवाल करना चाहते हैं कि क्या लगता है अगर ऐसी कोई स्थिति आती है या इससे भयावह स्थिति आती है तो आप लोग किस तरह से तैयार हैं और किस तरह की प्रिकॉशंस अब आप लोगों को लगता है कि लेना चाहिए, क्योंकि ये पहले ही लग जाना चाहिए था आप सभी को, हम सभी को, हम सब ले भी रहे थे, हम अगर जिम्मेदार नागरिक थे परिवार के प्रति, देश के प्रति। प्लीज़ अभी भी संभल जाओ, बाहर मत निकलो। जी स्नेहा अग्रवाल जी आप सही कह रहे हैं कि अभी भी संभलने का समय है, समय पहले भी था अब भी है। अगर अब नहीं समझे तो मुश्किल है हम सब के लिए, पूरे समाज के लिए, क्योंकि अब वायरस हमारे घर के आसपास में dastak दे चुकी है, उसे लाना बुलाना आप सभी के हाथों में है। आफ्ताब आलम कहते हैं हमारे सिलीगुड़ी के लोग लापरवाही हल्के में ले रहे हैं, बट ये मामला बहुत बड़ा ही रिक्वेस्ट है, घर में रहिए आप सब। जी आ, सभी लोग जानते हैं फिर भी इस चीज़ से अनजान हैं। सभी जानते हैं पर उन्हें लगता है कि ये शायद हमारे तक नहीं पहुंचेगी, लेकिन ये जितनी तेज़ी से पूरे विश्व में फैल रही है तो North Bengal में आने के बाद हमें नहीं, लेकिन हम सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि डरे नहीं, पैनिक नहीं होए और बिल्कुल ना डरे। डरना भी एक तरह से आप सभी की बेवकूफ़ी होगी, सो डरे नहीं, डट कर सामना करें। इसका मतलब ये नहीं कि आप रास्ते में निकल जाएंगे। अब और भी ज़्यादा ज़रूरी हो गया है कि आप अगर घंटों के, एक घंटे के लिए भी अगर आप थोड़े से इमरजेंसी काम के लिए भी बाहर निकलते हैं तो उसे बहुत ज़्यादा इमरजेंसी होने पर ही निकलिए, बाहर मत जाइए। अपने घर पे भी किसी को ना बुलाएं और ना किसी के घर पे जाएं। ये एक आप अपने में ला सकते हैं, अपनी आदतों में शामिल करिए। अगर आप बाहर जाते हैं तो भी अच्छे से साफ़ होकर जाएं और जब आप वापस घर पे आते हैं तब भी आप साफ़ होकर आएँ। अमित मोहंता कहते हैं इमीडिएटली टेक एक्शन। जी बिल्कुल सही कहा आपने। अगर लोग अब किसी भी तरह की अगर लापरवाही बरतते हैं तो उस पर ठोस एक्शन लेना चाहिए। तारा तमंग कहती है अभी भी ये लोग बाहर घूमते हैं, स्पेशली बॉयज़ को देखो, मैंने प्लीज़ लॉकडाउन पूरी तरह से होना चाहिए। देखिए बॉयज़ और लड़कियों की बात नहीं है, बात हर लोगों के लिए है जो लोग बाहर जा रहे हैं और उन्हें बाहर जाने से बचना है और यही इसका उपाय है। कुशल पांडे कहते हैं first positive case from NBMCS test, son of former principal of Siliguri college, Malai Karanjai from Spain. देखिए जानकारी लेके हम आपको इस बारे में बताएंगे। सारा राय कहती है मेरी हिसाब से घर से भी नहीं निकलना चाहिए। जी बिल्कुल, यही एक उपाय है सारा जी, घर से नहीं निकलना है, घर से निकलना ही नहीं है, यही एक उपाय है। और इसी उपाय को देखिए हमारी सरकार ने बहुत लेट भी नहीं किया और बहुत जल्दीबाजी में भी उन्होंने जो देश में जो लॉकडाउन की स्थिति उन्होंने लाया एकदम सही समय पे लिया गया है। उन्हें अंदाज़ा था कि जिस तरह से तेज़ी बाकी देशों में लिया गया है हमारे देश में भी ली जाएगी, इसलिए उन्होंने जो लॉकडाउन की स्थिति को समझते हुए, भापते हुए, एक्सपर्ट की सलाह लेते हुए उन्होंने इस तरह का डिसीजन लिया जो आज हमारे लिए सबके लिए कारगर साबित हो रहा है। 21 दिन कहा गया था, 21 दिन के बाद फिर से हम सब तैयार हैं, बाकी अगर आगे इसे बढ़ाया जाए तब के लिए, क्योंकि ये एक ऐसी समस्या है जिससे लड़ना फ़िलहाल के लिए अभी के हालात में नामुमकिन जैसी है।
पिंटू से कहते हैं क्या वो माल बाजार से है? जी अभी तक इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है, अफवाह फेक ऐसा चल रहा है कि वो माल बाजार से है, मालदा से है, लेकिन अभी पूरी जानकारी आने तक हम भी वेट कर रहे हैं। हम आपको गलत जानकारी नहीं देंगे, अगर हमें जानकारी ना हो हम आप तक जानकारी नहीं देंगे, लेकिन अगर हमें जानकारी मिलेगी तो पूरी कंफर्म जानकारी हम आपको देंगे। सूरज ओराव कहते हैं लेडी की एज कितनी है? आ, ऐसा बताया गया कि 40 के आसपास उनकी उम्र है, ऐसा जानकारी हमें मिला है। सुमन बरदेवा कहते हैं अब सबको लॉकडाउन होना ज़रूरी है, लोग समझ नहीं रहे हैं। जी लॉकडाउन होना पहले से ज़रूरी था, अब नहीं। अब इसलिए आप लोगों को लग रहा है क्योंकि स्थिति बिगड़ गई है और स्थिति बिगड़ रही है, लेकिन ऐसी स्थिति में भी हम विजय हो सकते हैं, हम सफल हो सकते हैं। अभी भी वक्त है, अभी भी समय है, बहुत समय है कि हम सब सुरक्षित रह सकते हैं, लेकिन इसके लिए सिर्फ हम अपने आप को जागरूक करेंगे तो नहीं होगा, हमें सबों को जागरूक करना पड़ेगा, हमें हमारे आसपास के लोगों को जागरूक करना पड़ेगा, हमारे जो भाई, छोटे भाई, बड़े भाई, उन्हें जागरूक करना पड़ेगा, अपने माता-पिता को जागरूक करना पड़ेगा। और ख़ासकर साफ़ सफाई, आपके घर पे कोई भी अगर आता है, चाहे वो दूध वाला हो, सब्जी वाला हो, किसी भी तरह के लोग अगर आपके घर पे आते हैं, सबसे पहले उन्हें हाथ धुलवाइए, उन्हें सैनिटाइज़ करवाइए, उसके बाद ही उनके, उनके हाथों से कुछ चीज़ को आप छुए या पकड़े। ये एक अनुरोध हम आप सभी से करना चाहते हैं। आफ्ताब आलम कहते हैं हम अगर घर पे रहेंगे तो हमारी फैमिली भी सेफ रहेगी। ये सही सोच अगर इंसान सो, सोच रखे तो इससे लेकर सकते हैं, पब्लिक समझे तो अच्छी बात है। ये देखिए पब्लिक समझ रही है और अब इस चीज़ को गहराई से समझना पड़ेगा। हम सबको अब गहराई से इस चीज़ पे आना पड़ेगा और इस पर विचार करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप दूसरे देश में बातें सुनते थे, जब देश में प्रवेश किया तब भी आप थोड़े से लापरवाह थे, आपने कोशिश की कि नहीं इस चीज़ को गहराई से लेना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद भी आपने, हम सब ने इन्हें उतनी गहराई से शायद नहीं ले पाए थे, जिससे आज हमसे फिर एक बड़ी गलती हो गई। सरकार ने कहा था कि अगर आप किसी विदेश से अगर लौटे हैं तो आपको चौदह दिनों के लिए क्वारंटाइन होना पड़ेगा। अगर आप अलग राज्यों से आ रहे हैं तो अपने राज्य में आने के बाद भी आप आपको अपनी जो स्वास्थ्य सलाह है वो लेनी पड़ेगी और उस पर एक आपको डॉक्टर से चर्चा करनी पड़ेगी। लेकिन कितने लोग थे जिन्होंने इस पर गलत धारणा बनाई और उन्होंने इस चीज़ को पूरी तरह से नज़रअंदाज किया।
स्नेहा अग्रवाल कहती हैं, लोग काफ़ी फेक न्यूज़ शेयर कर रहे हैं व्हाट्सएप पे, प्लीज़ नेशनल और लोकल न्यूज़ ही फॉलो करें। जी देखिए, एकदम सही कहा स्नेहा जी, नेशनल न्यूज़ आप फॉलो करें और बहुत ही वैलिड जो जिनकी बातों की पुष्टि सबसे मान्य होती है उनको फॉलो करें, उनके द्वारा ही सही जानकारी हम सबों को मिलती है। जो लोकल चैनल्स है वो भी बड़े नेशनल जो चैनल है उन्हें फॉलो करते हैं ताकि उनके वहाँ की पुष्टि ऑलमोस्ट सही होती है, एकदम सही होती है और उसी से हम उसे मान्य लेते हैं। लेकिन यहाँ फ़िलहाल बात जो है वो सिर्फ पुष्टि की नहीं है, बात सिर्फ यहाँ पे ये है कि हम कितने सतर्क थे, सतर्क हैं और कितने सतर्क हम रहेंगे। ये एक बड़ी बात है हम सबके सामने और हम सबको इस पर आना पड़ेगा। फ़िलहाल आप सभी से हम अनुरोध करते हैं Khabar Aajkal के द्वारा, वो ये कि अगर आप अब से भी अगर आप नहीं सुधरते हैं तो मुश्किल है, इसलिए हम अनुरोध करते हैं घर पर रहें। घर से किसी को भी अगर आप, आप इमरजेंसी सर्विस के लिए अगर बाहर भेजते हैं तो पूरी तरह से स्वस्थ हो वैसे लोगों को ही भेजिए। बच्चे और जो बूढ़े बुजुर्ग हैं जो 40, 45 या 50 के आसपास या उससे ऊपर हैं, उन्हें बिल्कुल घर से बाहर जाने ना दें। मुझे हम जानते हैं कि वे वर्ग के लोग या उस, उस उम्र के लोग ही हमारे घर पे ऐसे होते हैं जो थोड़े बहुत बाहर की जो जानकारी रखते हैं और बाहर से जो भी लेन देन होता है वो करते हैं। लेकिन अब समय है उन्हें सुरक्षित करने का, क्योंकि परिवार में एक भी लोग इन्फेक्टेड होता है पूरा परिवार पे संकट आएगी। साथ साथ जो संकट है वो हमारे गांव समाज में भी आएगी और यही जो प्रॉब्लम है कम लोग समझ रहे हैं। विजय ठाकुर कहते हैं, विजय ठाकुर जी कहते हैं प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी से भी घर में रहे, गॉड से वाइस करते हैं ये महामारी जल्द ही ख़त्म हो जाए। देखिए, भगवान से हम सभी प्रार्थना करते हैं और हम कर रहे हैं और आप भी करिए, करना ज़रूरी है। हमारे कर्ता धर्ता हैं ऊपर वाले और उन्हीं की मेहरबानी है कि आज हम अभी भी घर पे सुरक्षित हैं, उनका आशीर्वाद बना रहे और हम ऐसे ही सुरक्षित रहे। लेकिन उनसे भी तभी संभव होगा जब हम खुद इस पर अमल करेंगे। आफ्ताब आलम कहते हैं सर आप लोग बहुत अच्छी काम कर रहे हैं, सर आपको और आपकी पूरी टीम को thank you so much. जी बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमें इस काबिल समझे। हमारी प्रयास है कि हम आपको पूरी जो जानकारी है वो आपको मुहैया करवाएं, आपको दें और जो जानकारी हम आपको देना चाहते हैं हम पूरी पुष्टि के साथ देना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि हमारे से कोई भी गलती हो या हम किसी गलत तरह की न्यूज़ आप तक पहुंचाएं, इसकी हम जानकारी ना दे वही अच्छा है, लेकिन हम गलत जानकारी नहीं देंगे। फ़िलहाल हमारे पास अभी तक पूरी पुष्टि नहीं हुई है कि किस महिला जो है वो संक्रमित हैं covid19 से और उनका नाम एक्चुअल में क्या है, वो कहाँ की रहने वाली है, ये पूरी जानकारी हमारे पास जब भी आएगी हम आपको देंगे। लेकिन ये जो जानकारी है वो तभी हम आपको देंगे जब हमारे पास पूरी तरीके से आएगी। फ़िलहाल हम आप सभी को ये कहना चाहता हूँ कि ये एक पुष्टि ज़रूर है कि हाँ हमारे North bengal में ये एंटर्ड हो चुकी है, लेकिन अब भी मौका है, हम सभी एक दूसरे को सचेत करते रहें, एक दूसरे का सपोर्ट करते रहें, एक दूसरे के साथ हर संभव अपनी जो योजनाएं हैं, जो सुरक्षा की जो अवधि है या सुरक्षा का जो भी विकल्प है वो लेते रहें, तो हम अब भी जीत हासिल कर सकते हैं। और अब आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं मैं, अमर शाह, हमारी Khabar Aajkal की पूरी टीम के तरफ से, Khabar Aajkal के तरफ से, कि कृपया अब भी हमारी इस बात को माने, जाने और कृपया जो, जो सिचुएशंस पे हम जाने वाले हैं उससे हम अपने आप को बचाएं, अपने समाज को बचाएं, हमारे देश को बचाएं और हम सब इस चीज़ को किसी भी तरह से पॉसिबल करो, इस जो विपदा की जो घड़ी है इस घड़ी से हम अपने आप को, अपने देश को निकाल पाएँ। इसी का हम आप सभी से रिक्वेस्ट भी करते हैं और बार-बार कहते हैं और बार-बार सरकार भी आपसे कह रही है, डरने की ज़रूरत नहीं है, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए, घरों की देखभाल करिए, घर के लोगों की देखभाल करिए, बाहर मत जाइए। यही जरिया है फ़िलहाल covid19 से लड़ने का। और जो उच्च स्तरीय, जो पूरे विश्व भर में जो बड़े-बड़े डॉक्टर्स हैं, बड़े-बड़े रिसर्च है, वहाँ पे इसकी जो, अ, संक्रमण है उसको रोकने के लिए बड़ा प्रयास चल रहा है। हम उम्मीद करते हैं, भगवान से भी प्रार्थना करते हैं कि जल्दी हम, अ, इस चीज़ पर आएँ। या तरुण ठाकुर जी कहते हैं nice Amar, proud of you, thank you sir, आप हमें इस काबिल समझते हैं। तो हम यही कहना चाहते हैं कि बस जल्दी हम उम्मीद करते हैं कि बहुत, अ, जल्दी इसकी जो संक्रमण है उसे रोकने के लिए कुछ ना कुछ विकल्प हमारे सामने हो और उस विकल्प के बाद हम अपने आप को सुरक्षित महसूस करेंगे। लेकिन जब तक विकल्प नहीं आता है, ऐसा ना हो कि हम मेडिकल पर या मेडिकल जो, अ, फैसिलिटीज़ है या मेडिकल की जो अभी फ़िलहाल जो अवस्था है उस पर हम बोझ बने, हमारी संक्रमण संख्या बढ़ती रहे और हम, अ, इलाज के अभाव में हमारी या हमारे समाज में कुछ गलत प्रॉब्लम आए। तो इसीलिए आप सभी को, आपके घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं, अगर आपके घर पे जो भी लोग हैं, आपके भाई हैं, बहन हैं, सिस्टर, आपको लगता है कि आपके घर में परिवार में कोई भी अगर आपकी बात सुनता है तो सबसे पहली बात आपसे यही कहना चाहेंगे कि उन्हें समझाने की कोशिश करिए, उन्हें डांट कर कोशिश करिए या किसी भी तरीके से उन्हें कोशिश करिए, उन्हें समझाइए कि खतरा उनके लिए नहीं है, पूरे परिवार के लिए। एटलीस्ट अपने परिवार के लिए सोचिए, अपने लिए अगर नहीं सोचते हैं अपने परिवार के लिए सोचिए, लेकिन सोचिए ज़रूर। निकलिए मत, घर पे रहिए। एक पुष्टि आई है और इसी चीज़ को आप सभी को रोकना है, आगे बढ़ने नहीं देना है। राहुल कुमार जी कह रहे हैं, अमर जी अगर आप अभी भी सिलीगुड़ी के लोग नहीं समझे तो फिर से फैलने में देर नहीं रहेगी। बिल्कुल सही, ये इतनी तेज़ी से फैलती है, अभी आज सुबह जी कहते हैं भाई कोरोना पॉजिटिव निकला। जी अभी तो यही खबर आ रही है, पूरी पुष्टि के लिए हमारा जो टीम है वो काम कर रही है। हम जल्दी आपको अपने पोस्ट के माध्यम से आप सभी को सूचित कर देंगे, एक्यूरेट नेम और एक्यूरेट रिपोर्ट हम आपको कर देंगे जैसे हमारे पास आती है। फ़िलहाल इस महामारी का इलाज नहीं है और इस महामारी का एक ही इलाज सभी जानते हैं कि घर पे रहकर ही है। घर पे रहकर अपने परिवार के साथ समय बिताकर, परिवार के साथ रहकर हम ले सकते हैं। इसीलिए सरकार ने भी सरकार ने भी हर तरह की जो छूट है, सुविधा आप सभी को दी है। घर पे रहने के लिए हर संभव जो सरकार द्वारा कदम उठाए गए थे, उठाए गए हैं, उसे पूरा कर रहे हैं। लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट है, मजाक में ना ले, हल्के में ना ले। और अब आपके ऊपर है, आपकी गैर जिम्मेवारी जो है हमें इस समाज को, इस देश को और इस संसार को अंधेरे में ढकेलेगी। अब आपका फ़र्ज बनता है कि आप क्या करेंगे और किस तरीके से covid19 कोरोना वायरस से लड़ने में हम सब की मदद करेंगे। तो आप देख रहे थे Khabar Aajkal. Khabar Aajkal से मैं अमर शाह आप सभी को एक छोटी सी कोशिश किया हूँ कि मैं आपको कुछ समझा पाऊँ, आप समझ पाएँ और इस विषय पर ध्यान दें। बाकी मैं भी आप में से ही एक हूँ, मैंने तो कोशिश की है हर संभव कि अपने आप को सुरक्षित कर पाऊँ, अपने परिवार को सुरक्षित रख पाऊँ और लोगों को भी समझा सकूँ। आप में से कई लोग मेरी बातें समझ रहे होंगे, कोई लोग हैं जो समझ नहीं रहे हैं, तो मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं कर सकता, लेकिन हाँ मैं इतना समझ सकता हूँ कि आप सभी जिम्मेदार हैं, जिम्मेदारी उठाना जानते हैं, अपने परिवार के लिए इम्पोर्टेंस है, तो आप इस चीज़ को समझेंगे और इस चीज़ को बढ़ने में और इस चीज़ के खिलाफ लड़ने में हम एक दूसरे की मदद करेंगे। तो आप देख रहे थे Khabar Aajkal. Khabar Aajkal से मैं अमर शाह आप सभी का धन्यवाद करता हूँ और कहता हूँ कि प्लीज़ अब भी समय है, कुछ ना कुछ कर लीजिए, नहीं तो बहुत मुश्किल होगी हम सभी के लिए। डरिए मत, फिर से कह रहा हूँ, डरने की कोई बात नहीं है, सोचनी और संभलने की बात है, सुरक्षा लेने की बात है और इस चीज़ को ही आप सभी को फॉलो करना है। मैं अमर शाह Khabar Aajkal से जुड़ा था आप सभी के साथ। आप सभी का धन्यवाद करता हूँ, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, इस जानकारी को हमने आप सभी के साथ शेयर की और जल्दी हम आपको पूरी कंफर्म और पूरी एक्यूरेट जानकारी के साथ आप सभी को पोस्ट करता हूँ। तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया और शुभ रात्रि। धन्यवाद।